नमस्कार, Asia News India में आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
bollywood actress कृति सेनन एक बार फिर ट्रेंडिंग ऐप प्रमोट करने के आरोप लगने पर विवादों से घिर चुकी है। एक्ट्रेस हाल ही में करण जौहर के popular chat show coffee with Karan में पहुंची थी। आरोप है कि उन्होंने चैट शो में एक ट्रेंडिंग ऐप का प्रमोशन किया है। हालांकि अब विवाद बढ़ने के बाद कृति ने इन खबरों को फेक बताया है। फेक न्यूज फैलाने वालों के खिलाफ लीगल एक्शन लेने की बात भी कही है। कृति का कहना है कि इस तरह की खबरें उनकी छवि बिगाड़ने और मानहानि के मकसद से फैलाई जा रही है। कृति ने 3 दिसंबर को अपने इंस्टाग्राम अकाउंट से इन खबरों को फेक बताया। उन्होंने कुछ मीडिया आर्टिकल्स का स्क्रीनशॉट शेयर करने के साथ-साथ साफ किया है कि ट्रेंडिंग ऐप प्रमोट करने वाली सारी खबरें गलत है। सोशल मीडिया पर सफाई देने के साथ-साथ कृति ने एक ऑफिशियल स्टेटमेंट जारी कर इस तरह की खबरों पर नाराजगी जताई। उन्होंने लिखा है, ऐसे कई गलत जानकारी वाले आर्टिकल लगातार सामने आ रहे हैं, जिनमें लिखा जा रहा है कि मैंने कॉफी विद करण में ट्रेंडिंग प्लेटफॉर्म का प्रमोशन किया है। वो आर्टिकल पूरी तरह फेक और गलत है और बेईमानी और गलत इरादे से पब्लिश किए जा रहे हैं। उन्होंने आगे कहा, इस तरह के आर्टिकल्स मानहानि के इरादे से मुझे ट्रेंडिंग प्लेटफॉर्म से जोड़ने के झूठे दावे कर रहे हैं। मैंने कभी किसी तरह किसी शो में ट्रेंडिंग प्लेटफॉर्म से जुड़ी कोई बात नहीं कही।
इसी के साथ बने रहिए Asia News India के साथ। धन्यवाद।